नमस्कार टेली डियो जारकन में स्वागत है आपका मैं हूँ इम्तियाज अंसारी प्रस्तुत है समाचार रंका से हमारे संबादाता परदीप साव की रिपोर्ट क्रिसी बिल कानून को लेकर एन एस 343 को किया जाम गाडियों की लगी लंबी-लंबी कतारे संजुक्त किसान मोर्चा की ओर से तीन क्रिसी कानून बिल को वापस लेने की मांग को लेकर क्रिसी बिल के विरोध में रंका में महागडबंधन जारखन मक्ती मोर्चा भागपा माले सहित छेत्रिय पार्टी के नेतित में का पूल मुख्य मार्ग एनेच 343 जाम कर दिया गया बंद के दोरां ज्हाम ओ रंका प्रखंड अध्यक्च आसिस कुमार गुपता ने कहा कि केंद्र सरकार के द्वारा क्रिसी बिल लागू होने से किसानों की कमर तूट जाएगी इस कानून के बिरोध में देश के किसान सडकों पर हैं इस बर्शाद के मौसम में भी बच्चे से लेकर नौजवान बुढ़े महिला पुरुस सडक पर हैं लेकिन सरकार किसान बिल को वापस नहीं ले रही है उन्होंने जब भी कहा कि यह आंदोलन अब सिर्फ किसानों का नहीं या आम जनों का हो गया है सरकार को अबिलम इन तीनों क्रिसी कानूनों को वापस लेना होगा नहीं तो इस आंदोलन को और तेज किया जाएगा उस सरकार ने इस आंदोलन को बदनाम करने के लिए कई तरह के हतकंडे भी अपनाए हैं मौके पर जामोनेता और अंजेव अंसारी ने भारत एक क्रिसी प्रधान देश है हमारे भारत का किशान 10 महीने से अपने हक वो अधिकार के लिए आंदोलन कर रहे हैं फिर भी केंद्र सरकार उन लोगों पर दिया द्रिश्टी नहीं दिखा रही केंद्र सरकार को क्रिसी उन बिल बापस ले लेनी चाहिए इस दोरान महागडबंधन पार्टी के कार्जकारताओं ने लगबक 6 घंटे तक NH343 सड़क जाम कर दिया जिसवे दोनों और पहनों की लंबे कतारे लग गई इस मौके पर जहारकंड मुक्ती मौर्चा पार्टी रंका परकंड युवा अ अमंग सभी राजनीतिक पार्टियों के कार्जकरता उपस्तित थे